ग्यारह दिन बाद फिर से शुरू हुआ चौसा पावर प्लांट के निर्माण का कार्य। पिछले 10 जनवरी से चौसा थर्मल पावर प्लांट के निर्माण स्थल पर हो रहे उपद्रव के कारण बक्सर थर्मल पावर परियोजना का काम बंद था। पिछले दो तीन दिनों से परियोजना का कार्य शुरू हुआ, लेकिन वह बेहद धीरे धीरे हो रहा था। शनिवार से तकरीबन 150 से 200 मजदूरों के साथ कई स्थानों पर भी काम शुरू कर दिया गया है। बक्सर अनुमंडल पदाधिकारी धीरेन्द्र मिश्रा, अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी गोरखराम, चौसा अंचलाधिकारी एवं मुफस्सिल थानाध्यक्ष के सहयोग से एसजेवीएन तथा एलएनटी के प्रयास से परियोजना का काम शुरू कर दिया गया है। सामानों से भरे ट्रकों का सामान अनलोड होना शुरू हो गया है और उनका आना जाना भी शुरू हो गया है। जिला प्रशासन के प्रयास एवं सहयोग से वस्तु स्थिति सामान्य होती नजर आ रही है। इसी क्रम में एसजेवीएन के निदेशक विद्युत का परियोजना में आगमन हुआ, जिससे कि एसटीपीएल और एलएनटी के अधिकारियों का मनोबल भी बढ़ा है। एसजेवीएन के सीईओ मनोज कुमार ने कहा कि परियोजना में कार्य शुरू होने पर बक्सर प्रशासन और आम जनता धन्यवाद की पात्र है। उन्होंने कहा कि भारत सरकार, बिहार सरकार एवं जिला प्रशासन के सहयोग से परियोजना का कार्य पुनः पटरी पर धीरे धीरे लौट रहा है, जो जल्द ही जोर पकड़ लेगा। ज्ञात हो कि फिलहाल कार्य सिर्फ परियोजना के आंतरिक प्रांगण में ही शुरू किया गया है। सीईओ मनोज कुमार ने इस कठिन परिस्थिति में सभी से सहयोग किए जाने का आग्रह किया है।
एस और, और हमारे मैनेजमेंट हर तरह से सहयोग करने के लिए तैयार है। आज सब आप लोग पूरे समाज को सबको सोचना होगा कि एस आपका प्राइड जो उसको कैसे शुरू करें। पोस्टमार्टम सर बाद में भी हो जाएगा, किसकी गलती थी बाद में होगी। शुरू करना सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है और आपके माध्यम से मैं आग्रह करना चाहूँगा भाई से कि पर्सनल इंटरेस्ट को किनारे करके नेशनल इंटरेस्ट में बात करें। Thank you.